तो सबसे पहले मैंने ये एक किलो के लगबग आठा ले लिया दो टेबल स्पून नमक ले लिया आठ दस हरी मिर्स ले लिया बारी कटा हुआ रिफाइंड ले लिया लगबग पचास ग्राम की लगबग रिफाइंड है मैदा ले लिया मैदा करीबन 200 ग्राम है ये मेथी ले लिया मेथी को बारी काट लिया तो सबसे पहले मैं नमक मिला लेती हूँ थोड़ा सा रिफाइंड ले ले लेती हूँ वायन के लिये यह मैं मैयदा को भी ले लेती हूं और हरी मिर्च भी मैं सारे ले लेती हूं इसको अच्छे तरीके से मैं विला लेती हूं यह देखिए मैंने तेल को अच्छे से मिला लिया है अब मैं यह मेती को भी डाल देती हूं जो बारी कटा हुआ है और इसको भी अच्छे तरीके से हाटे में मिला लेती हूं यह मिक्स अप हो चुका है अब मैं इसमें पानी डालने जा रही हूं इसको अच्छे तरीके से दीरे दीरे सानी है आटे को थोड़ा सा नरम ही सानी हैगा और आटे तभी नरम होते हैं यह देखिए यह को बंचुका है यह देखिए यह को बंचुका है अनरम ही आपको सानना है अब मैं पराठा बनाने का प्रोसेस बताने जा रही हूं आपको तो सबसे पहले मैंने जोई के लिए इतना आटा ले लिया अब मैं इसको अच्छे तरीके से ऐसे और दे दूंगी हमें सब मोटा लेजिएगा पराठा मोटा होता है तभी खाने में टेस्टी होता है अब मैं इसको बेल होगी यह देखिए मैंने इधर मोटा बेला है अब उसी तरह मैं यह दूसरा भी ले ले रही हूं इस तरह के से मोटा लेना है और मोटा बेलना भी है इन लोईयों में सूखा आठा कम से कम दीजेगा तभी पराठे अच्छे बनते हैं इधर मैंने तवा गरम कर लिया है अब पराठो को मैं देने जा रही हूं पराठो को अच्छी तरीके से पहले सेख लेना है उसकी बार हमें देना है कर दो अच्छी में देना है परादे अच्छे तरीके जब बूल चुके हैं, अब मैं इसमें रिपाइन डालने जा रही हूँ रिपाइन डालके इसको अच्छे तरीके से बूलना है पराथा आपके सामने बनके रेडी है इसे आप धन्या पत्ती के चटनी के साथ या अचार के साथ या कोई भी सब्जी के साथ आप खा सकते हैं झाल के साथ याय के साथ याond झाल झाल झाल